हेलो फ्रेंट्स, वेललकम बेक माई यूट्यूब चनल आज हम जानने वाले हैं कि बेबी बोय या बेबी गरल अगर आप कन्सिव करने वाले हैं तो आपके शरीर में क्या इस égalवर होते हैं जिससे आप अनुमान लगा सकते हैं कि आप baby boy या baby girl को ही consume करना वाले है pregnancy में वजन बढ़ने का संबन बच्चे के gender से भी बताया गया है एक study में इस बात पर गोर किया गया है कि pregnancy के दोरान वजन बढ़ने और baby के gender के बीच में connection की जांच की गई इससे पता लगाया जा सकता है अगर आपका weight 10 से 12 किलो या 15 किलो बढ़ गया है तो आप baby boy को ही consume करना वाले है एक विज्ञानिक जो public library of science जुआर प्रकाशी जनरल में छपी एक study में 25 सालों तक 70 मिलियन बच्चों का विशलेशन किया गया इस study का कहना था कि pregnancy में वजन बढ़ने का संबन बेटे से हो सकता है study के अनुसार जब pregnant मेहला का वजन 10 किलो के आसपास बढ़ा तो 49% मेहलाओं ने बेटे को जन में दिया वहीं 20 किलो के आसपास बढ़ने वाला यानि कि जो 20 किलो का weight जिन लोग मेहलाओं में बढ़ा है 52.5% मेहलाओं ने भी बेटे को ही जन में दिया है डॉक्टरों का कहने के अनुसार मेल भून का metabolic rate जादा होता है उन्हें ठीक तरह से विक्सित होने के लिए जादा calories की आविशकता पड़ती है इसी कारण मेल बेबी होने पर प्रेगनेंट मेहलाओं का वजन बढ़ जाता है यह सही साबित हुआ है क्योंकि मैं जब थर्ड मंत में अपना weight किया था मेरी ultra sound हुई थी जब मेरा 50 kg weight था लेकिन जब मुझे बेबी हुआ था यानि कि जब मैंने 9th में ultra sound करवाई थी तो तब मेरा वजन 15 kg यानि कि 50 kg तो तब ही था थर्ड मंत में लेकिन मेरा 20 kg के आसपास weight बढ़ा हुआ था यानि कि मेरा जो weight था 70 kg के आसपास था जब मुझे baby boy हुआ था तो ये बात बिल्कुल सही है अगर आपका भी weight बढ़ रहा है लगातार और जो आपका मेरी भी हाँ पर आपको जो report है वो बताऊंगी इसके साथ ही BP क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अगर baby boy आपके आपको कंसी होने वाला है तो जो आपकी heart rate बहुत अधिक बढ़ जाती है metabolic rate जादा होता है क्योंकि बेबी को जादा केलोरिस के आवशकता पड़ती है तो यह बिल्कुल सर्टिक लक्षन है बहुत सारे लोग इन चीजों को नहीं मानते है पूरी तरह से वीडियो नहीं देखते है कमेंट्स करते हैं कि यह गलत है मैंने पहले ही बता है सभी महलाओं के शरीर और हार्मनल चेंज अलग होते है सभी की बोडी अलग-अलग होती है सभी का डेवलप्मेंट अलग-अलग होता है अभी हमारे पास कुछ दिन पहले मैंसेज आया था कि बेबी बोई के सिम्टेंस है आप बेबी गल को क्यों बता रहे है तो मुझे मेरे बेबी गल के समय वो सिम्टेंस होते है इसलिए मैंने इस पर वीडियो बनाई थी मैं दूसरी अनुमान लगाने के लिए दूसरी लेडिसों के अलग-अलग रहते हैं लेगिन अगर हम मेरे सेम है आपके सेम है तो आपको बेटा ही होगा अगर मेरे बेबी गल के साथ सेम है तो आपको भी हो सकता है बेबी गली हो और हार्ट रेट से भी रहता है कुछ तो तो हमारी इन सभी टोपिक उपर वीडियो बने आप वीडियो को पूरे धिहान से सुनें धिहान से देखें उसके बाद कमेंट्स करें मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगी देखें यह मेरी थर्ड मन की है यहाँ पर मेरा जो वेट है 50 किलो के आसपास है और भी पी है हमसे कमेंट्स आया था हमारे पास हमने उनको रिप्लाई कर दिया है तो यहाँ पर देखें 60 है आप यह मेरी रिपोर्ट है और भी मैं आपका आओगे बताओंगी कि मेरा नाइंथ मन्त में कितना था अब आप यहाँ पर डेट दे रिख सकते हैं 30, 6, 18 अब यहाँ पर भी मेरी 30, 8, 18 यानि कि देखें मेरा यहाँ पर भी 55 की एजी हो गया और जो मेरा बीपी था वो सेम ही था 16 था आप देखेंगे कि 16 नहीं है अब जो जच्चा बच्चा कार्ड यानि कि अगर आपकी होस्पिटल में तो मेरी गॉवर्मेंट होस्पिटल में डिलेवरी होई थी तो वहाँ पर जो मेरा बीपी जब चेक किया था मतलब होस्पिटल में डिलेवरी से ले जाने के पहले कहीं चेक करते हैं तो मेरा भी किया था तो मैं उसके थूरू भी आपको बताऊंगी अब आप यहां तो जो ब्लट पेशर बीपी यानि कि जो चेक करते हैं वह सो में से सत्तर है उसके बाद हम यहाँ पर आएगे तो देखे मेरा यह 70 kg है तो मैं यहाँ पर बताना चाह रही हूँ आपको के इसा देखा जाता है कि अगर आप बेबी बोई को कंसीव करने वाले हैं तो आपका वेड बढ़ता है तो यह बिल्कुल सही बात है यह मेरी अल्टर साउंड रिप हमोगलोबिंग क्या है आपका वेड बीपी यह सभी चेक होती है आप सभी लोग जाते हैं अल्टर साउंड करवाने तो आपको यह कॉमन सी बाते सभी पता होता है तो आज की वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही थैंक्यू वाचिंग पर दिस वीडियो कर दो